बहुत बहुत स्वागत है आपका। Thank you very much for coming to the session. तो आज की practice शुरू करते हैं। देखिए, छोटी सी कॉन्वर्सेशन की practice करेंगे। इसमें डेली कॉन्वर्सेशन के सेंटेंसेस को समझेंगे, उनके स्ट्रक्चर्स को समझेंगे और हर सेंटेंस को बिल्कुल नेचुरली English में बोलेंगे the way native English speakers do. और हर सेंटेंस का grammar वगैरह साथ के साथ डिस्कस करते हुए चलेंगे। छोटी छोटी चीज़ें हैं जो बोलते समय मिस कर देते हैं या समझ में नहीं आई होती हैं, तो उनको डिस्कस करते हुए चलेंगे। The session is not gonna be very long, so please stay tuned and watch it to the end. पूरा देखा करें, शॉर्ट शॉर्ट देखते रहेंगे तो सब मिक्स होता रहेगा, राइट? जैसे कि मुझे मायके जाना है। Actually this conversation is going on between husband and wife, right? Now wife is saying it to husband. Wife ने कहा हस्बैंड से, मुझे मायके जाने के लिए पैसे चाहिए। अब देखिए इसको कितने तरीके से कहा जा सकता है, ट्राई टू अंडरस्टैंड और स्ट्रक्चर समझिएगा साथ के साथ। I need money, इसलिए पैसे चाहिए to visit my parents house. लेकिन अब हम यहाँ पर मायके की अगर लिटरल ट्रांसलेशन ढूँढने की कोशिश करें तो इसको कह दिया जाएगा मैटरनल हाउस। मैं लिख करके आपको बताता हूँ और समझिएगा कि प्रॉब्लम कहाँ आती है। ये एक पहला सेंटेंस है, आगे के सेंटेंसेस देखिएगा तो समझ जाएँगे बोलते समय अटक क्यों जाते हैं। Just because we try to find out the literal word meanings. हम लिटरल वर्ड मीनिंग ढूँढने की कोशिश करते हैं। So I need money to visit my maternal house. ये मैटरनल हाउस कहा जाता है मातृ से रिलेटेड, माता से रिलेटेड अगर कोई चीज़ है तो वो मैटरनल है, राइट? मान के चलिए अगर आप किसी को बताने की कोशिश करें कि ये मेरा कज़न है तो मैं कह दूँगा ही इज़ माई कज़न या she is my cousin, right? अब मैं बताने की कोशिश करूँ मौसी की, मामी की, चाची की, जो भी है, माता से रिलेटेड जो भी रिलेशनशिप है उससे रिलेटेड ये कज़न है, तो मैं कह दूँगा he is my maternal cousin, right? He is my maternal cousin. अगर वो मेरा पिता से रिलेटेड संबंधित है, चाचा का, ताऊ का लड़का है, लड़की है, तो मैं कह दूँगा he is my paternal cousin. Paternal and maternal. Paternal लिख के दिखा दूँ मैं आपको, this is paternal. Paternal है पिता से रिलेटेड और मैटरनल है मदर, मदर से रिलेटेड। लेकिन इस कंटेक्स्ट में जो बात है, ये मैटरनल होम एक्चुअल में बहुत ज़्यादा कॉमनली यूज होता नहीं है, नॉर्मल कह दिया जाएगा I need money to visit my parents house, right? और अगर इसको और ज़्यादा नेचुरली कहें तो सिंपल इतना कह दिया जाएगा I need to visit my parents. मुझे पैसे चाहिए किस लिए, I need to visit my parents. अब देखिए हिंदी का सेंटेंस जो हमारा था, मुझे मायके जाने के लिए पैसे चाहिए, I need money to go to my parents house, तो आप कहना चाहें तो कह सकते हैं, लेकिन ये नेचुरल तरीका हुआ, राइट? आप दोनों तरीके से कह सकते हैं। Look at the next sentence, तुम्हें पता है मेरा बिजनेस सही नहीं चल रहा है। अब देखिए इसके अंदर फीलिंग आ गई, तुम्हें पता है कि मेरा बिजनेस सही नहीं चल रहा है। अब किसी का बिजनेस सही नहीं चल रहा है, देखिए कितने तरीके से बता सकते हैं। आप कह सकते हैं you know, बिल्कुल basic, you know my business has not been doing well lately. Has not been doing लगा करके आपने has not been, has been, have been, had been, हर जगह या कहीं भी सुन लेंगे तो समझ जाइए पहले से अब तक की बात हो रही है। ड्यूरेशन पे एम्फेसाइज किया जा रहा है कि मेरा पहले से कुछ समय से बिजनेस सही नहीं चल रहा है। You know my business has not been doing well lately का मतलब है कुछ समय से, रीसेंट पास्ट से।
राइट। अब लेटली की जगह पर देखिए कितनी सारी चीज़ें आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप नॉर्मल कह सकते हैं you know my business is not doing well, तो आपने करंट ड्यूरेशन की बात कर दी, you know my business is not doing well, right. Has been लगा करके एक उसने इंडिकेशन दे दिया पति ने कि भैया कुछ समय से मेरा बिजनेस सही नहीं चल रहा है, you know my business has not been doing well lately, right. अब इसकी जगह आप क्या करके देखिए, you know my business has not been doing well for days. For days का मतलब भी है कुल मिलाकर के पहले का ड्यूरेशन बता दिया, लेकिन कॉमन बात क्या है कि हैज़ नॉट बीन आपको याद रखना पड़ेगा अगर आप पहले के टाइम पे इंडिकेट करना चाहते हैं कि पहले से। एक और तरीके से बोल करके देखिए, you know my business has not been doing well for a while. My business has not been doing well, going well, you can say both. दोनों कहे जा सकते हैं, दोनों डूइंग और गोइंग का मतलब है प्रोग्रेस की आप बात करने की कोशिश कर रहे हैं। You know my business has not been going well for a while. For a while का मतलब भी होता है एक छोटे ड्यूरेशन से। यहाँ पर हैज़ नॉट बीन आपने इस्तेमाल करा तो आपने इंडिकेट किया पहले से और फॉर लगा दिया समय के लिए, जैसे कि I have been teaching for 2 minutes, right. For लग गया यहाँ पर, ड्यूरेशन की बात हो रही है। तो ये छोटे-छोटे बेसिक ही कंसेप्ट्स आके आपके क्लियर होने चाहिए। 35-40 ग्रामर के रूल्स हैं और 300 मैक्सिमम स्ट्रक्चर्स हैं सिचुएशन में रेडीमेड। उनमें बंदे का नाम और बंदे का काम बदला जाता है, रेडीमेड सेंटेंसेस होते हैं। अगर वो आपने मास्टर कर लिए तो समझ लीजिए यू आर डन, हो गया, आपको आ गई English. फिर आदत में डालने हैं आपको सेंटेंसेस, तो एक मिनट लूंगा मैं आपका, प्लीज़ स्किप मत करिएगा। सेंटेंसेस को आदत में डालने के लिए, fluency को अचीव करने के लिए आप हमारी लाइव क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। पहले तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर पहली बार आए हैं चैनल पे तो, राइट। और लाइव क्लासेस के दो फायदे होंगे। सबसे पहले हम आपको अपने प्रैक्टिस ग्रुप में ज्वाइन कर लेंगे, जहां पे आप 200-300 पार्टिसिपेंट्स के साथ जब चाहें प्रैक्टिस कर सकते हैं। पूरा दिन छोटी-छोटी कॉन्वर्सेशन चलती रहती है। एक बात को कहने के 200-300 तरीके हो सकते हैं, राइट। तो लोग जब अपने सेंटेंसेस लिखते हैं, कोई बेसिक ट्रांसलेशन करता है, कोई एडवांस तरीके से लिख देता है, कोई ईडियम फ्रेज स्लैंग यूज़ कर लेता है, तो पता चलता है एक बात को पहुंचाने के लिए कितनी चीज़ें अवेलेबल हैं English में। तो वहाँ आपको practice partners मिल जाएंगे जिनके साथ आप ग्रुप में चैट कर सकते हैं, फ़ोन पे बात कर सकते हैं। फ़ोन पे बात करेंगे तो सेंटेंसेस को जल्दी जल्दी बोलने की आदत पड़ेगी, उसको छोड़ा नहीं जा सकता, वो स्टेप फॉलो करना ही पड़ेगा आपको, राइट। तो एटमॉस्फेयर मिल जाएगा। फिर शाम को लाइव क्लासेस होती हैं हमारी, वहाँ पर भी we simply come together every evening and we discuss some complicated grammatical rules and sentence structures for 2 hours. 2 घंटे डिस्कशन करते हैं। किसी को कोई सेंटेंस फॉर्म करना नहीं आ रहा है, किसी ग्रामर के रूल को लेके कंफ्यूजन है कि भाई इसका मतलब वुड का मतलब क्या होता है, मैंने ये सुना था वो सुना था, तो डिस्कशन में बैठेंगे, 15-20 दिन नहीं लगेंगे, कंसेप्ट्स आपके क्लियर हो जाएंगे, डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और सेंटेंसेस को आदत में डालने के लिए practice partners मिल जाएंगे, फ्रेंड्स मिल जाएंगे जिनके साथ जब चाहें अनलिमिटेड प्रैक्टिस कर सकते हैं। कोई मंथली फीस चार्ज नहीं करते हम, छोटा सा एक बार रजिस्ट्रेशन अमाउंट आपको पे करना है, उसके बाद जब तक आप फ्लुएंट नहीं हो जाते तब तक आप प्रैक्टिस कर सकते हैं ग्रुप में, अनलिमिटेड क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपको अच्छी English बुलवाना, राइट। सो मोस्ट वेलकम है, लाइव क्लासेस में ज़रूर आइएगा। And let's get back to it now. जो पैसे मैंने तुम्हें पिछले हफ्ते दिए थे उसमें से ले लो, यानी कि वाइफ को क्या चाहिए, wife needs money to visit her parents house.
बच्चों माँ बाप के घर जाने के लिए पैसे चाहिए, जो पैसे मैंने तुम्हें पिछले हफ्ते दिए थे उसमें से ले लो। सो टेक इट, बात कर दी पैसे की, take it from the money I gave you last week. Take it जब हम कह रहे हैं या फिर कह सकते हैं take the money from the money I give you last week, तो डबल डबल यूज हो जाएगा। So take it from the money I give you last week, जो मैंने तुम्हें पहले दिए थे उसमें से ले लो। Take it from the money I give you last week. एक तरीके से आपने कहा, आप कह दीजिए टेक सम, थोड़ा ले लो। Take it out of the money, take it from the money, out of the money, you can say both. तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं इंटरचेंजेबली जो यूज़ हो रही हैं, ये समझ में कैसे आएंगी? जब आप दूसरे लोगों की English सुनेंगे समझ में आने लगेगा कि यहाँ पर आउट ऑफ भी कहा जा सकता है, फ्रॉम भी कहा जा सकता है, right. So take it from the money I give you last week, जो पैसे मैंने तुम्हें पिछले हफ्ते दिए थे उसमें से ले लो। ऐसे बन के मत दिखाओ जैसे तुम भूल गए, तू नहीं कहा तुम कहा था। ऐसे बन के मत दिखाओ जैसे तुम भूल गए, जैसे कि हस्बैंड ने क्या करा, पैसे दिए तो थे लेकिन भूल, भूल गया लेके। So don't pretend like you have forgotten. Don't pretend, pretend का मतलब ही होता है बन के दिखाना, एक्ट करना, ऐसे कहा जा सकता है। Don't act like you have forgotten, act भी कहा जा सकता है, प्रिटेंड भी कहा जा सकता है, right. So don't pretend like you have forgotten, आप भूल गए, या फिर कहिए डोंट प्रिटेंड एज इफ, जैसे कि यू हैव फॉरगॉटन। तो लाइक और एज इफ दोनों का इस्तेमाल किया जा सकता है, राइट। एज इफ और लाइक इंटरचेंजेबली यूज होता है, जैसे कि don't pretend, uh, to be a doctor, यानी डॉक्टर बन के मत दिखाओ, या फिर don't pretend as if you are a doctor, ऐसे मत दिखाओ जैसे तुम डॉक्टर हो, राइट। जैसे कि don't pretend like you don't know, ऐसे मत करो जैसे तुम्हें नहीं पता, या फिर don't pretend as if you don't know. लेकिन यहाँ पर लाइक ज़्यादा अप्रोप्रिएट है, however it doesn't make any difference to the sentence, आप दोनों में से कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। आई होप समझ में आए होंगे स्ट्रक्चर। आप एज इफ को इस्तेमाल करके कोई एक सेंटेंस कमेंट सेक्शन में लिखने की कोशिश करिए एक बार। Please take a pause and write your sentence in comment section in English. हर कमेंट को हम पढ़ते हैं, आपका सेंटेंस ठीक होगा then I give you a like, तो गलत होगा तो समझ हम उसको करेक्ट कर देंगे, राइट। तो एज इफ को इस्तेमाल करके एक सेंटेंस आपको बनाना है, राइट। और उसके बाद अगला सेंटेंस देखिएगा, जैसे कि तुमने वो सारे पैसे मुझसे वापस ले लिए हैं। कौन कह रहा है ये बात? कौन कह रहा है ये बात? तुमने वो सारे पैसे मुझसे वापस ले लिए हैं। Wife is saying it to husband, right. तो तुमने सारे पैसे ले लिए हैं, you took all that money back from me, you took all that money back from me, यानी कि तुमने वो सारे पैसे मुझसे वापस ले लिए। या एक दूसरे तरीके से बोलिए, you have taken all of that money. See, you took all that money या फिर ऑल ऑफ दैट मनी, उसमें से सारे पैसे या वो सारे पैसे, right. All of that money का मतलब हुआ ऑल ऑफ दैट यानी उसमें से सब, और ऑल दैट यानी वो सब। So you took all that money back from me, या फिर you have taken all of that money back from me. I hope समझ में आया होगा ऑल ऑफ दैट। जैसे कि मेरे 100 में से 10 नंबर आए, सो आई गॉट Ten out of hundred. Out of का मतलब है उतने में से कुछ, तो उसने क्या करा है, उसमें से उसने ऑल यानी सारे ले लिए हैं ऑफ दैट मनी जो उसके पास थे, right. You have taken all of that money back from me. समझ में आया होगा। अब कमेंट सेक्शन में कोई रिस्पॉन्स नहीं देते हैं कि समझ में आया, कंफ्यूजन था नहीं था, सिर्फ स्किप कर जाते हैं या फिर पूरा भी देखते हैं तब भी नहीं बताते हैं। तो प्लीज़ पार्टिसिपेट करते रहा करें, थोड़ा मोटिवेट करते रहा करें, ओके। तो प्लीज़ लिखते चलें, कहीं भी कोई कन्फ्यूजन होता है, कोई ग्रामर समझ नहीं आती है, मेरी स्पीड कम ज़्यादा लगती है, कम लग रही है स्पीड, थोड़ा धीरे लग रही है आपको, तो अपने स्क्रीन पे टैप करिएगा, सेटिंग आइकॉन दिखेगा आपको, वहाँ पर आप जाकर के स्पीड बढ़ा सकते हैं हर वीडियो की। तो अगर आपको ज़्यादा सही तरीके से स्ट्रक्चर्स पता है तो स्पीड बढ़ा के देख लीजिए पूरा, और कहीं भी कोई कन्फ्यूजन हो तो क्वेश्चन कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में, हर कमेंट को हम पढ़ते हैं, राइट। सो वाइफ ने कहा you have taken all of that money back from me, तुमने सब पैसे वापस ले लिए। अब हस्बैंड कह रहा है क्या सच में ले लिए? Have I really taken all of that money back from you, इस तरीके से आपने कह दिया। लेकिन वाइफ ने जब कहा you have taken all that money back from me, आप नॉर्मल एक एक्सप्रेशन दे दीजिए कि डिड आई, क्या सच में ऐसा कर दिया मैंने? सो डिड आई, क्या मैंने ऐसा कर दिया? या कहा जा सकता है हैव आई, क्या सच में ले लिए मैंने, क्या कर चुका हूँ इस काम को मैं? अब वाइफ ने कहा हाँ ले लिए। अब यहाँ पर हाँ ले लिए, इसका एक्सप्रेशन समझिएगा क्यों कहा जा रहा है ऐसे, यस यू डिड। यहाँ पर ये जो डिड है ये एम्फेसाइज कर रहा है काम पर। जैसे कई बार कहा जाता है ना कि रोज़ प्रैक्टिस करा करो, अब आपको जोर दे के कहना है कि भैया मैं रोज़ प्रैक्टिस करता हूँ, yes I practice every day. Normal आप कह सकते हैं आई डू. आई डू जब आपने कहा हाँ इस काम को करता ही करता हूँ, तो जब वाइफ ने कहा you have taken all of that money back from me, husband ने पूछा डिड आई, सच में ले लिए? या फिर इसकी जगह ये भी कहा जा सकता है हैव आई, क्या सच में ले चुका हूँ? गेटिंग माय पॉइंट। वाइफ ने कहा हाँ ले लिए, यस यू डिड, तुमने ले लिए। तो दो तीन दिन रुको मैं कुछ करता हूँ, दो तीन दिन रुको मैं कुछ करता हूँ। बिल्कुल बेसिक सा सेंटेंस है। सो ऑल राइट कहा जा सकता है, all right wait for two और three days I do something, wait for two और three days I do something. अगर यहाँ पे हमें ये कहना पड़े दो तीन दिन और रुको, कई बार रिपीट कर चुके हैं हम, एक बार लिखिएगा इस सेंटेंस में, बस एक वर्ड आपको ऐड करना है, जो मैं बार बार कहता हूँ वर्ड ऑर्डर, एक वर्ड ऐड करना है, दो तीन दिन और रुको। How would you say this in English? लिखिएगा कमेंट सेक्शन में, पॉज करिए, don't be lazy at writing, लिखिएगा, राइट। तो लिखना है दो तीन दिन और रुको मैं कुछ करता हूँ। कैसे, उस वर्ड को कहाँ पे ऐड करेंगे आप, राइट। फिर इसको देखने के, लिखने के बाद अगला सेंटेंस देखिएगा। तो तब तक तो बच्चों की छुट्टियां खत्म हो जाएंगी। हस्बैंड ने कह दिया well all right wait for two और three days I do something, right, मैं कुछ करूंगा, I arrange money for you, पैसे अरेंज करूंगा, तब तक तो बच्चों की छुट्टियां खत्म हो जाएंगी। अब तब तक जो है तो उसके लिए कह देंगे by then. By end point के लिए इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि I have to submit the report by Monday, right, I will go to Delhi by the end of this week, यानी बाय जब कह रहे हैं तो इस हद तक हो जाएगा ये काम, उससे ज़्यादा एंड नहीं होगा। सो तब तक तो बच्चों की छुट्टियाँ ख़त्म हो जाएंगी। So by then kids holidays will be over. अब देखिए यहाँ पर अपने कहने के ऊपर, चॉइस के ऊपर है, और थोड़ा grammar को समझते हैं क्या फ़र्क पड़ रहा है सेंटेंस पर। So by then kids holidays will be over, उस समय हॉलीडेज खत्म हो जाएंगे, राइट। आप कहिए by then kids holidays will have been over. Will have, देखिए वहां पर कह दिया आपने will be over यानी खत्म हो जाएंगे, और यहाँ पर have been लगा के बस इतना सा फर्क पड़ गया, by then kids holidays will have been over यानी खत्म हो चुकी होंगी छुट्टियां। अब इतना हिंदी में बोलते समय भी हम गौर नहीं देते हैं, लेकिन grammar समझ में आनी चाहिए। Will have कहा तो आपने काम की संपन्नता की बात कर दी कि छुट्टियां हंड्रेड परसेंट खत्म हो चुकी होंगी, इस तरीके से। और यहाँ पर आपने थोड़ा हल्के में कह दिया by then kids holidays will be over, खत्म हो जाएंगे, राइट। या फिर एक और तरीके से बोल करके देखिए, पता डिफरेंस पता चल गया होगा। Will have been कहने का क्या तात्पर्य है, will have been का मतलब हो गया ये काम फाइनल हो चुका होगा, राइट, खुद खत्म हो ही चुकी होंगे। अब कहिए by then kids holidays would have ended, खत्म हो चुकी होंगी। ये जो वुड है इसका क्या तात्पर्य है, इसका तात्पर्य ये है कि आप अपनी एक संभावना बता रहे हैं, कल्पना बता रहे हैं, स्टिल टॉकिंग अबाउट फ्यूचर, कि ऐसा कुछ फ्यूचर में हो सकता है, राइट। जब तक तुम पैसे अरेंज करोगे, by the time you arrange money kids holidays would have been over या फिर वुड हैव एंडेड। तो जब तक पैसे अरेंज करोगे तब तक छुट्टियां खत्म हो चुकी होंगी। तो यहाँ पर कल्पना करी जा रही है ऐसा हो सकता है। So by the time you arrange money, जब पैसे अरेंज करोगे, kids holidays would have ended, बच्चों की छुट्टियां खत्म हो चुकी होंगी। तो यहाँ पर वुड लगा के संभावना बताई, श्योरिटी नहीं बताई है, राइट। हो सकता है उससे पहले अरेंज कर लाओ तुम। Now look at the next sentence. तो क्या हुआ, जब तुम्हें घूमने जाना है तो बच्चों की छुट्टियां करवा लेना, बच्चों की छुट्टियां करवा लेना। जब तुम्हें घूमने ही जाना है तो बच्चों की छुट्टियां करवा लेना। अब यहाँ से आ जाता है थोड़ा सा समस्या कि ये सारे शब्द इस्तेमाल नहीं करे जा सकते। फिर यहाँ फीलिंग समझ के रिलेटेड वर्ड English का ही बोलना पड़ेगा, English बोलनी पड़ेगी, ट्रांसलेशन नहीं चलेगा यहाँ। सो सो what, तो क्या हुआ, सो what कह दिया, if you really want to visit your parents, अगर तुम्हें घूमने ही जाना है, if you really want to go on a trip कहा जा सकता है, राइट। लेकिन यहाँ स्पेसिफिकली उन्होंने कह रखा है she needs money to visit her parents house, parents के घर जाना है। So what if you really want to visit your parents, अगर आपको सच में जाना है पेरेंट्स के यहाँ, you can get your kids a few days off, you can get your kids a few days off, यानी कि आप अरेंज कर सकते हैं अपने बच्चों के लिए, आप अपने बच्चों से कनेक्ट कर सकते हैं छुट्टियां। तो यहाँ पर गेट का जो यूज़ है काफ़ी ज़्यादा कॉमन है ऐसी कंडीशन में। You can get your kids a few days off. A few days क्यों कह रहे हैं, यानी एक छोटे ड्यूरेशन की बात कर रहे हैं, कुछ दो चार पाँच दिनों के लिए छुट्टियां Days off क्यों कह रहे हैं? छुट्टी के लिए कहा जाता है, राइट? जैसे मैं, मुझे दो दिन की छुट्टी चाहिए, I need two days off, दो दिन की छुट्टी चाहिए। So what if you really want to visit your parents, you can get your kids a few days off, थोड़े दिन की छुट्टियां बच्चों को दिला सकती हो, करा सकती हो, राइट? एक और दूसरे तरीके से बोल के देखिए। So what if you really want to visit your parents, you can arrange for your kids to have a few days off. You can arrange for your kids to have a few days off. अब ये जो वेरिएशंस हैं, ये ऑल्टरनेट्स कैसे पता चलते हैं, इनमें कोई grammar का लेना देना नहीं है, ये सारा का सारा गेम है वर्ड्स के अरेंजमेंट का। ये वर्ड्स के अरेंजमेंट कैसे समझ में आएंगे, हम यही अरेंजमेंट इसी प्रकार के लिटरल grammar है, कॉम्प्लिकेटेड अरेंजमेंट्स हैं, तो ये समझते हैं तोड़ तोड़ के डीपली कि इत, इसी सेंटेंस को और कितने तरीके से बोला जा सकता है। तो वहाँ पे जब आप आएंगे ना, और लोग भी अपने सजेशंस देते हैं कि मैं समझता हूँ इसको इस तरीके से बोला जाना चाहिए, क्योंकि अच्छी English बोलते हैं हमारे सेशंस में जो भी को लर्नर्स आते हैं, तो वहाँ काफ़ी ज़्यादा समझ में आ जाते हैं सारे ऑल्टरनेट, एक ही सेंटेंस से आधी English समझ में आ जाती है, राइट। नाउ अभी भी समय बिजनेस को बिजनेस समझ के करो। वाइफ ने एक सजेशन दिया, अभी भी समय है, बिजनेस को लाइटली मत लो, ऐसे घूमते फिरते मत रहा करो कि एक वीडियो डाल दी घूम लिए। अभी भी समय बिजनेस को बिजनेस समझ के करो। So you still have time, आपके पास अभी भी समय है, तो कुछ वर्ड्स जोड़ने पड़ते हैं और ज़्यादा कंसाइजली बोलने के लिए। So you still have time, take your business seriously. एक तरीके से बोल दिया, फीलिंग पहुंचा दी, बिजनेस को बिजनेस समझ के करो, राइट। उसको भी लिटिल ट्रांसलेशन भी करते हैं। तो you still have time, take your business seriously. एक और तरीके से कहा, time hasn't passed yet. Yet का मतलब है कि अभी तक कोई काम नहीं हुआ है लेकिन आगे होगा। स्टिल का मतलब है पहले से अब तक, जैसे कि I am still teaching, मैं अभी भी पढ़ा रहा हूं। The class hasn't ended yet, अभी तक क्लास खत्म नहीं हुई है क्योंकि आगे खत्म हो सकती है, और मैं अभी भी पढ़ा रहा हूं। I am still teaching, इसका मतलब पहले पढ़ा रहा था और अब भी पढ़ा रहा हूं। I am still waiting, अब भी वेट कर रहा हूं, यानी पहले भी कर रहा था, right. So he hasn't arrived yet, यानी अभी तक नहीं हुआ है लेकिन आगे होगा। कंफ्यूजन तो नहीं हुआ है? हुआ हो तो बताइएगा और समझ आ गया हो तो प्लीज़ बताइएगा। English में लिखिए एक सेंटेंस कि हाँ मुझे स्टिल और येट का डिफरेंस पता चल गया। प्लीज़ इस सेंटेंस को कमेंट सेक्शन में English में लिखने की कोशिश करिएगा, लिखिएगा ज़रूर। सो वाइफ ने एक और दूसरे तरीके से समझाने की कोशिश करी है, the time hasn't passed yet, अभी तक टाइम पूरा नहीं बीता है। टेक योर बिजनेस सीरियसली, अपने बिजनेस को सीरियसली लो। तो वाइफ ने दोनों चीज़ों को इस्तेमाल कर लिया यहाँ पर, because she speaks very good English, या फिर she is very good at speaking English. उसने स्टिल को भी यूज़ कर लिया सेंटेंस में और येट को भी इस्तेमाल कर लिया, राइट। एक तीसरे तरीके से भी फिर उसने समझाने की कोशिश करी, you still have time, think of your business as a business, अपने बिजनेस को बिजनेस समझो। You still have time, Take your business as a business, business को बिजनेस समझो, think of your business, take your business. या फिर आप ऐसे कहिए यू स्टिल हैव टाइम, अभी भी समय है, run your business like a business should be done, business को बिजनेस समझ कर करो, राइट। ये इसका ट्रांसलेशन समझा जा सकता है। You still have time, run your business like a business should be done, जैसे बिजनेस किया जाना चाहिए उस तरीके से बिजनेस को चलाओ।